हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing well. मैं फिर से आ गई आप लोगों के लिए एक न्यू रीडिंग लेकर एंड ये रीडिंग है कलेक्टिव रीडिंग, बिल्कुल pickapilereading नहीं है। एंड इस रीडिंग में मैं आपको देने वाली हूँ साईं बाबा जी के दिव्य संदेश। या I know आज गुरुवार है एंड आप लोग सभी बेसब्री से वेट करते हो कि साईं बाबा जी कब मैसेज देंगे, कब मैसेज देंगे, तो उन सब के लिए ये वीडियो है। रेस्ट जो डिवाइन के मैसेजेस देखना चाहते हैं, यूनिवर्स के मैसेजेस देखना चाहते हैं, वो भी साईं बाबा जी को एज डिवाइन एज यूनिवर्स समझ के अगर वो नहीं भी मानते हैं तो मैसेजेस रिसीव कर सकते हैं। अल्टीमेटली डिवाइन यूनिक है, universe is one only, okay. And अगर किसी को लगता है कि आ, मुझे साईं बाबा जी के मैसेजेस देखने ही नहीं हैं, मैं तो इनको मानता हूँ नहीं हूँ या फिर मैं इनको मानती नहीं हूँ, तो आप जिनको मानते हैं उनका नाम लेकर ये मैसेजेस रिसीव कर सकते हैं, आ, क्योंकि यूनिवर्स अल्टीमेटली वन है। लेकिन अगर फिर भी आप नहीं देखना चाहते हैं तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है, आप इस वीडियो से बाहर निकल सकते हैं, कोई और वीडियो चेक कर सकते हैं, राइट। अब लोग, अब हम लोग चेक करते हैं कि बाबा जी क्या कहना चाहते हैं। Growth, very beautiful message to my viewers and my clients and my subscribers. Masters like parents give bitter medicines for our own cleansing and growth. अगर आपकी लाइफ में कुछ संघर्ष है, कुछ प्रॉब्लम्स हैं, कुछ परेशानियां हैं जिनको आप काफ़ी टाइम से झेल रहे हो, तो ये सिर्फ इसीलिए है क्योंकि भट्टी में तप के ही सोना निखरता है। एंड परेशानियां, टेंशन्स और सब कुछ इसीलिए है कि आप अपने नॉलेज इंक्रीज़ करो, अपने स्किल इंक्रीज़ करो, चीज़ों को मैच्योरली डील करना सीखो, खुद को बैलेंस करो ताकि आपकी ओवरऑल ग्रोथ हो पाए। That means अगर पेरेंट्स मेडिसिन देते हैं तो सिर्फ इसलिए देते हैं कि बच्चे क्योर हो पाएँ, डिसीज़ से जल्दी से बाहर निकल पाए, रिकवर हो, हो पाए। एंड अगर डिवाइन की तरफ से आपको कुछ प्रॉब्लम्स मिल रही हैं, दिस इज़ जस्ट बिकॉज कि आप लोगों को बाहर निकलना है इन इमेच्योरिटी से, आप लोगों को बाहर निकलना है आ, कुछ बैड आदतों से, कुछ चीज़ों में इम्प्रूवमेंट करनी है। और overall this is just because of your growth, okay. Next message है ट्रस्ट एंड फेथ, जो कि अगेन ये इम्प्लाई करता है कि डिवाइन पे ट्रस्ट रखो, यूनिवर्स पे ट्रस्ट रखो, साईं बाबा जी पे ट्रस्ट रखो, खुद पे ट्रस्ट रखो। बिकॉज जिन लोगों का ट्रस्ट खुद पे होता है, डिवाइन पे होता है, यूनिवर्स पे होता है, उन लोगों की लाइफ में देर तो हो सकती है बट अंधेर कभी नहीं होती, ठीक है। And your third message is Dhoni. यहाँ पे बाबा जी divine universe ultimately high spiritual powers आपको कहती हैं कि जो आपकी टेंशन्स हैं, जो आपकी वरीज हैं, जो आपकी परेशानियां हैं, जो आपके फियर हैं, जिन चीज़ों से आप घबराते हो कि मैं कहीं इससे इसको खो ना दूं, कहीं मुझसे ये छूट ना जाए, कोई रिश्ता ना छूट जाए, कोई चीज़ ना छूट जाए, कोई जॉब ना छूट जाए, कोई कैरियर ना छूट जाए, तो मैं आपको बता दूं बाबा जी कहते हैं कि इन सारी टेंशन, सारी परेशानियां और इवन अपने मन के डर को भी धूनी में बर्न कर दो, इनसे बाहर निकल जाओ, इनको जला दो। अगर कोई डर आपको बार बार सताता है तो in general I can advise you कि आप लोग उसको एक पेपर में लिखो, उसको uh, एक तीली से माचिस के जला दो, देन उसको फ्लैश आउट कर दो, ठीक है। वो दिल और दिमाग से आपका निकलना स्टार्ट हो जाएगा। And the next message is life purpose. हर एक सोल यहाँ पर लाइफ पर्पस के लिए आती है एंड सिमिलर वे में आपका लाइफ पर्पस भी है। एंड आपका लाइफ पर्पस क्या है उस तक आप बहुत जल्दी पहुँच जाएंगे बिकॉज आप एकदम राइट ट्रैक पे हैं, ठीक है। और किसी को अगर लाइफ पर्पस नहीं समझ में आता है तो केयर कीजिए लोगों की, लाइट वर्कर बनिए। अब इसमें लोग एनिमल्स हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि लोग अगर मैं कह रही हूँ तो they are just all human beings, okay. क्योंकि क्रिएचर ने जो भी बनाया है वो सब बहुत ब्यूटीफुल है और सभी बहुत प्यार और दुलार से बनाया है यूनिवर्स ने, चाहे वो एनिमल्स हों, चाहे वो बर्ड्स हों, चाहे वो इंसेक्ट्स हों, चाहे वो हमारी नेचर हो, चाहे वो हमारी आ, हम खुद हों ह्यूमन बींग्स। तो जिसकी तरफ भी आपका अट्रैक्शन जाता है, जिसके लिए भी आप कंपैशनेट फील करते हो, जिसके लिए भी आप आ, जिसके साथ आप अच्छा फील करते हो, उनकी लव करो, उन्हें केयर करो, उन्हें फीड कराओ, उन्हें पैम्पर करो, उन्हें खुशहाल जीवन दो। यही आपका लाइफ पर्पस है। And your next message is cut, clear and cancel. जो भी चीज़ें आप लोगों के लिए वर्क नहीं कर रही हैं उनको आपको कट करना है। कट मीन्स कुछ टाइम के लिए उनको निकाल दो, ठीक है। इन फ्यूचर वो इम्प्रूव होके आप लोगों की लाइफ में आएंगी। क्लियर कर दो, क्लियर मीन्स उनको अपनी मेमोरी से हटा दो। कैंसिल कर दो मीन्स अपने सॉफ्टवेयर हार्डवेयर हर जगह से कोई कॉपी उनकी अपने पास मत रखो। वो चीज़ें जो बहुत टॉक्सिक हैं उनके लिए आप कट, क्लियर और कैंसिल तीनों ऑप्शन अप्लाई करो। और और इसके अलावा कुछ चीज़ों को कट करने की ज़रूरत है, कुछ को क्लियर और कुछ को कैंसिल, राइट। और the next message is face the pain. अगर आप लोग पेन फेस कर रहे हो तो बाबा जी कह रहे हैं, डिवाइन कह रही हैं कि इसे पेन करो, सॉरी फेस कर, इस पेन को फेस करो, क्योंकि आप लोगों के लाइफ में पेन इसलिए नहीं है आ, क्योंकि सिचुएशन गलत है, बल्कि पेन इसलिए है कि आपने अंदर दबा के रखा है। दैट मीन्स कोई सिचुएशन बैड हो गई है लेकिन आप उस पर फूट फूट कर रो नहीं रहे हैं, अपने अंदर घुट कर बैठे हैं, चीज़ों को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। I know कि सब पे फेथ करना आसान नहीं है, खुद पे तो फेथ है ना, डिवाइन पर तो फेथ है ना। एक बार डिवाइन के सामने बैठो, सारा दुख बयान करके फूट फूट के रो लो, आधा घंटा, पौना घंटा, दस मिनट, पंद्रह मिनट, जितने आंसू है ना उनको बहा दो, तो आपके अंदर का जो पेन है ना जिसको आप दबा कर बैठे हो, मे बी आप लोगों के सामने बहुत हैप्पी दिख रहे हो, मे बी लोगों के सामने आप ऐसे दिख रहे हो जैसे आपको कोई दुखी नहीं है, लेकिन जो अंदर दुख है ना उसको निकाल दो, ठीक है। और ये दुख इसीलिए आपके लाइफ में और आता जा रहा है क्योंकि आप अंदर वाले दुख को समेट के बैठे हो, और जब अंदर इतना दुख होगा तो वो बाहर से और चीज़ों से भी दुख ही अट्रैक्ट करोगे आप लोग। And celebration, good news, time for celebration.
बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेज है साईं बाबा जी का। कुछ लोगों के लाइफ में celebration, good news regarding their marriage, regarding their job, regarding their engagement, regarding their proposal, reconciliation, reunion आने वाली है। So be ready for this news and accepted. जो लोग फुल पावर में हैं, फुल पॉजिटिव हैं, जिन लोगों को पूरा बिलीव है कि बहुत जल्दी ये न्यूज़ आने वाली है, डैम श्योर ये न्यूज़ आ जाएगी। तो उसके लिए आप लोग अभी से थैंकफुल रहें खुदा का, साईं बाबा जी का, डिवाइन का, यूनिवर्स का, because celebration is on the way, good news is on the way. Now bottom से हम लोग चेक करते हैं। ओ my God, oh my God, good news के बाद अबंडेंस, ऑब्वियसली फाइनेंस अच्छा होने वाला है। You are same as me. Baba ji कहते हैं कि आप जो हैं वो बाबा जी की तरह ही हैं, एक डिवाइन सोल, एक स्पिरिचुअल सोल, एक वेल विशर्स लोगों के, किसी का बुरा ना चाहने वाले, काइंड हार्टेड, दयालु, दयावान, चैरिटेबल लोगों की सेवा करने वाले। क्या फ़र्क है बाबा जी और आप में? आप उन्हीं के जैसे तो हैं, तो आपको क्यों लगता है कि आ, आप बाबा जी से डिफरेंट हो या फिर आप किसी डिवाइन पावर से डिफरेंट हो? आप उन्हीं के जैसे हो, आप उन्हीं का हिस्सा हो, आप उन्हीं का पार्ट हो। और जब आप उन्हीं का पार्ट हो तो साईं बाबा जी भी जब चोले में थे, दुख तो उन्होंने भी देखा था, लेकिन उस दुख को उन्होंने कैसे अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया और कैसे लोगों की सेवा में अपना जीवन व्यतीत कर दिया, I am damn sure maximum लोगों को पता होगा। तो इसको कहते हैं कि जीने का नाम ज़िंदगी है, और जितना हंस के जियो, जितना खुशीनुमा माहौल बनाकर जियो, जितनी लोगों की सेवा करके जियो, इस जन्म में तो क्या लोग कई जन्मों तक ध्यान याद करते हैं उस सोल को जो इस तरह के वर्क करती है। सोल जर्नी, आप लोग सोल जर्नी पे हो, ट्विन फ्लेम कनेक्शन है आप लोगों का, soulmate कनेक्शन है आप में से बहुत लोगों का। एंड साईं बाबा जी कहते हैं कि हर एक पर्सन, इवन डिवाइन आपको रास्ता दिखाएगी, आपके एंजल्स आपको रास्ता दिखाएंगे, लेकिन चलना आपको इस पाथ पर अकेले ही है। कोई भी आपके साथ इस जर्नी पे नहीं चल सकता। ये आपकी खुद की जर्नी है, आपको खुद को कवर करनी है। चाहे आप टैरो रीडिंग्स करवा लें, चाहे आप रेकी हीलिंग्स करा लें, लेकिन अगर आप उनको बैलेंस बना के नहीं चलते हैं तो अगेन एनर्जीज इम्बैलेंस हो जाएंगी, अगेन सेपरेशन फेज बढ़ेगा, अगेन वेटिंग पीरियड बढ़ जाएगा, पोस्टपोनमेंट और डिले बढ़ जाएगा। चैनल, साईं बाबा जी कहते हैं कि वो अपने लाइफ में, अपनी दुनिया में आपको इनवाइट करना चाहते हैं, आपको चैनल वर्क में वेलकम कहना कहना चाहते हैं, और जो लोग ऑलरेडी कर रहे हैं उनको थैंक यू भी कहना चाहते हैं। इवन डिवाइन भी हमें थैंक यू कहती है जब हम इम्प्रूव हो जाते हैं, जब हम उनकी राह पे चलते हैं, राइट। एंड लर्निंग, लाइफ एक स्कूल है, लर्न एंड सोर, ओके। और ग्रेस, कोई भी चीज़ आपको मिलती है उसको ग्रेसफुली एक्सेप्ट करो, क्योंकि ये आपके सोल लेवल के अलग अलग पड़ाव हैं। कुछ पड़ावों में आपको दुख मिलेगा, कुछ में सुख मिलेगा, कुछ में पैम्पर मिलेगा, कुछ में केयर मिलेगी एंड कुछ में अगेन पेन मिलेगा। लेकिन again all are the part of your journey. तो किसी भी चीज़ को अगर आप लोग गुस्से होकर एक्सेप्ट करते हो, किसी भी चीज़ को आप लोग निराश होकर एक्सेप्ट करते हो या फिर किसी चीज़ को आप एक्सेप्ट ही नहीं करते, तो कहीं ना कहीं आप खुदा का निरादर कर रहे हो, डिवाइन का निरादर कर रहे हो, यूनिवर्स का निरादर कर रहे हो और वहीं पे आके आपकी जर्नी रुक जाएगी। बेशक आप उसके बाद कितने भी लेसन सीख लो, लेकिन वो लेसन इनकम्प्लीट रह जाएगा और जब तक वो लेसन कंप्लीट नहीं होता है तब तक चीज़ें वर्क नहीं करेंगी। फाइनल डेस्टिनेशन पे आप लोग नहीं पहुंचोगे। सबको जज करना बंद कर दो, बिकॉज जब हम ज़्यादा जज करते हैं तो उससे रिजल्ट कुछ नहीं निकलता। इवन लड़ाई झगड़े, कॉन्फ्लिक्ट और प्रॉब्लम्स रेज हो जाती हैं। ब्यूटीफुल चेंजेस आप लोग अट्रैक्ट कर रहे हो एंड बहुत जल्दी इफ़ डिवाइन ने चाहा एंड आप लोग अट्रैक्ट करते रहे जस्ट लाइक मैग्नेट, तो ये ब्यूटीफुल चेंजेस आप लोगों की लाइफ में आ जाएंगे। वहीं कुछ लोगों के लिए ऐसा है कि अगर कुछ लोग कुछ चीज़ों को पकड़ के बैठे हैं और वो उन चीज़ उनके लिए वर्क नहीं कर रही तो उनको छोड़ दो, क्योंकि लाइफ में कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है, ठीक है। चेंजेस रिक्वायर्ड होते हैं लाइफ में। सोचो अगर आप बच्चे थे और हमेशा आप बच्चे ही रहते तो चेंजेस हो रहे हैं ना, बड़े हो रहे हो ना, मौसम चेंज हो रहे हैं ना, दिन से रात, रात से दिन हो रहा है ना, तो फिर अगर कोई चीज़ वर्क नहीं कर रही है तो आप उसको ऐसे पकड़ के क्यों बैठे हो कि जैसे आप उसको छोड़ ही नहीं सकते। जब दुनिया में चेंजेस हो रहे हैं, यूनिवर्स में चेंजेस हो रहे हैं, प्लैनेट्स रेट्रोग्रेड हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, तो आप उस चीज़ को क्यों नहीं छोड़ सकते? आपके पास पावर है, आप वो चीज़ भी छोड़ सकते हो, वो रिश्ता भी छोड़ सकते हो, चाहे वो कितना भी लविंग और केयरिंग क्यों ना हो, चाहे आप उससे कितने भी ज़्यादा लिंक्ड क्यों ना हो, लेकिन अगर वो आपके लिए वर्क नहीं कर रहा है, आपको प्रॉपर हैप्पीनेस नहीं दे रहा है, तो आप में वो पावर है कि आप उसको भूल भी सकते हो, उसको छोड़ भी सकते हो एंड उसको लेट गो भी कर सकते हो। तो ये थे बाबा जी के messages for my viewers, for my subscribers, for my clients. Thank you so much for watching. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group. Please subscribe my channel for, for uh, watching more videos like this. Bye, have a good day.